हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Third of October 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। एंड गाइस, इस लेक्चर में हम लोग वेरियस सोर्सेज से news को कवर करते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी news को कवर किया जाता है, pib की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट news डिस्कशन डिबेट्स आती हैं उनको डिस्कस करते हैं, प्लस वेरियस मैगजीन जैसे कि ईपीडब्ल्यू, डाउन टू अर्थ के भी आर्टिकल्स को कवर करते हैं। इन शॉर्ट गाइस, अगर आपने इस लेक्चर को पूरा एंड तक देखा तो आपको किसी भी सोर्स से Current Affairs को प्रिपेयर करने की आवश्यकता नहीं होने वाली है। एंड आप में से जो भी स्टूडेंट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना। एंड यहां पर प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से news को कवर किया जाता है, इंग्लिश हिंदी दोनों में news कवर की जाती है। एंड जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहां पर उसी के अकॉर्डिंग हम लोग news को भी कवर करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 के ये कुछ टॉपिक्स आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एंड गाइस, चैनल का नाम current affairs by Kamlaksh Jha है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा। एंड टेलीग्राम पर भी सेम नाम से चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर आप फेसबुक पर है तो आप मेरे नाम Kamlaksh jha को सर्च करके मुझे ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब समय ना वेस्ट करते हुए फटाफट लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। बट यस, बिफोर स्टार्टिंग, आज 3 तारीख है और कल UPSC civil services 2020 का प्रीलिम्स एग्जाम है। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स अपीयर हो रहे हैं इस एग्जाम में, सबसे पहली चीज तो all the best to all of you, और बहुत ही काम माइंड से जाना, बिल्कुल टेंशन लेके मत जाना, क्योंकि आपने पूरे साल लगकर पढ़ाई करी है और अगर आपने ऑनेस्टली लगकर पढ़ाई करी होगी तो ये एग्जाम आपका डेफिनेटली निकलेगा, 100% निकलेगा। बट वहां पे जाके घबराना नहीं है आपको। आप बस ये वहां पे सीट पे बैठने के बाद जब पेपर खोलोगे ना, तो आपका सबसे पहला माइंडसेट तो ये होना चाहिए कि आपको वापस घर जाकर मेंस की प्लानिंग करनी है, मेंस का टाइम टेबल बनाना है कि मेंस के पूरे जो टॉपिक्स हैं उनको आप कितनी जल्दी कवर करेंगे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। यानी कि कुल मिला के आप जब पेपर खोलोगे तो उस समय अपने दिमाग को बस एक बार ये बोल देना कि बस इसको फिनिश करके मुझे बस पेपर 2 में बैठना है, यानी कि शिफ्ट 2 जो होती है इसकी सी सेट वाली, उस पर बस बैठना है और उसके बाद फिर मैं घर जाकर मेंस का अपना टाइम टेबल जो है वो बनाऊंगा या बनाऊंगी। सिर्फ ये चीज बस बोल, बोल देना अपने माइंड से एक बार, जिससे कि आपका माइंड थोड़ा रिलैक्स हो जाए कि हाँ यार बस ये तो लिखना है, उसके बाद तो अपन को मेंस में अपीयर होना है। ट्रस्ट योरसेल्फ, आपकी तैयारी पे भरोसा रखो, ट्रस्ट रखो, पूरे साल आपने मेहनत करी है तो इसका रिजल्ट आपको डेफिनेटली अच्छा मिलेगा। एंड विजयी भवा, ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से करके आइएगा। अब चलिए फटाक से लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो पेपर 1 से रिलेटेड जो पहली news है, इसमें बात हो रही है सावंतवाड़ी खिलौने के बारे में। तो ये देखो आप, ये सावंतवाड़ी खिलौना है। अगर डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जाए कि सावंतवाड़ी खिलौना कहाँ का है, तो आपको याद रखना है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के अंदर एक जिला हम लोग को देखने को मिलता है, सिंधुदुर्ग जिला। सिंधुदुर्ग, इस जिले पर एक कस्बा हम लोग को देखने को मिलता है, टाउन देखने को मिलता है और उसका नाम है सावंतवाड़ी। ठीक है, तो ये चीज आपको याद रखनी है, महाराष्ट्र के अंदर सावंतवाड़ी खिलौने बनाए जाते हैं।
और ये खिलौने लोग अपने हाथों से बनाते हैं, जो आर्टिस्ट है वो अपने हाथों से इस खिलौने को बनाते हैं। हैंडवर्क ये हम लोग को देखने को मिलता है और ये लकड़ी का खिलौना होता है। और इस खिलौने में जो लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है वो इंडियन कोरल ट्री है, याद रखिएगा। और इसका नाम जो है ये इरथ्रीना वेरीगेटा, तो ये बेसिकली पेड़ का नाम हम लोग को देखने को मिल रहा है। और जो लोग इस खिलौने को बनाते हैं वो किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तो चित्ताड़ी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है, चित्ताड़ी कम्युनिटी कहां से, कहां पर हम लोग को देखने को मिलती है, तो महाराष्ट्र आपको याद रखना है, क्योंकि ऐसी चीज आपसे पूछी जा सकती है। अब ये टॉपिक news में इसलिए क्योंकि एक सौ इक्यावन साल पोस्ट कार्ड के कंप्लीट हो गए इंडिया के अंदर, तो महाराष्ट्र का जो इंडियन पोस्ट का जो सर्कल है, जो भारतीय डा-, डाक का जो, अ, सर्कल हम लोग को महाराष्ट्र का देखने को मिलता है, तो उन्होंने ये Sawantwadi Toy का पिक्चर पोस्ट कार्ड जो है वो रिलीज किया था, तो इसलिए ये टॉपिक news में था। तो आप देख सकते हैं Sawantwadi, ये छोटा सा आपको दिखाई दे रहा होगा, ये खिलौना आपको इस पोस्ट में दिखाई दे रहा है, तो ये सावंतवाड़ी का खिलौना है, ठीक है। तो इस पर इन्होंने ये, अ, यूज किया था। तो बट आपको दोनों चीज पता होनी चाहिए, एक तो ये, अ, भारतीय डाक के बारे में कि इस भारतीय डाक ने ये पिक्चर पोस्ट कार्ड उपयोग किया, उसमें ये, अ, जो था सावंतवाड़ी खिलौना था, और स्पेशली पता होना चाहिए सावंतवाड़ी खिलौने के बारे में, इसलिए मैंने आपको पहले सावंतवाड़ी खिलौने के बारे में इंपॉर्टेंट चीज बताई जो कि एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती है। क्लियर है यहां तक बातें? अब नेक्स्ट टॉपिक में बात हो रही है Medicanes के बारे में। डायरेक्टली क्वेश्चन ये बनेगा, Medicanes क्या होते हैं। अभी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि अभी रिसेंटली Medicanes news में थे, क्या होते हैं ये, तो आपको पता होना चाहिए तूफान है जो मेडिटेरेनियन सी पर हम लोग को देखने को मिलता है। तो जो भी तूफान मेडिटेरेनियन सी पर बनता है, जो भी हुरिकेन मेडिटेरेनियन सी पर बनती है, तो वो Medicanes कहलाती है, ठीक है। तो ये चीज आप बिल्कुल एग्जैक्टली क्लियर रखना, Medicanes यानी कि तूफान मेडिटेरेनियन सी पे बनने वाला। 31 जुलाई 2020 के टॉपिक पे मैंने आपको बताया था हुरिकेन्स क्या होते हैं और ये तूफान बनते कैसे हैं, तो उनका जो फॉर्मेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और तूफान में क्या-क्या चीजें हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि कुछ-कुछ, अ, होता है, जैसे कि तूफान में एक आई होती है, तो आई कहां पर लोकेटेड है, ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाते हैं। तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा इस टॉपिक को आप जाकर देख लीजिए। इस टॉपिक से रिलेटेड भी कई बार civil services में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये वाला अपना हुरिकेन क्या होता है उसका टॉपिक मैंने अच्छे से समझाया हुआ है। 31 जुलाई 2020 के लेक्चर में 1 मिनट 36 सेकंड पे आपको ये टॉपिक मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, यूट्यूब का जो सर्च कॉलम होता है ना, वहां पर आपको टाइप करना है 31 जुलाई 2020, उसके आगे मेरा नाम लिख देना कमलाक्ष। तो जो भी सबसे पहला लिस्ट में वीडियो आएगा वो यही वाला आएगा। इस वीडियो के 1 मिनट 36 सेकंड पे आप चले जाना, आपको ये हुरिकेन्स का टॉपिक मिल जाएगा। पहला ही टॉपिक है ये हुरिकेन का, राइट। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स के पास इसकी पीडीएफ आती है, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ये जो 1 मिनट 36 सेकंड लिखा हुआ ना, यहाँ पे क्लिक कर देना, आपका वीडियो सामने खुल के आ जाएगा, रीडायरेक्ट हो जाएगा। आपको सर्च करने पर भी टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं। और रिसेंटली साइंटिस्ट ने यही वार्निंग दी है कि यहां पर मेडिटेरेनियन रीजन पर काफी ज्यादा इस प्रकार के तूफान बन रहे हैं, यानी कि काफी ज्यादा Medicanes बन, बन रहे हैं, या फिर मेडिटेरेनियन हुरिकेन्स भी इसको कहा जाता है, ये बन रहे हैं, और, और ज्यादातर यानी कि फ्रीक्वेंटली ये बन रहे हैं।
और इनके बनने का कारण जो है वो क्लाइमेट चेंज बताया जा रहा है कि ह्यूमंस के कारण जो क्लाइमेट चेंज जो हम लोग को देखने को मिल रहा है आज की डेट में, टेम्परेचर लेवल जो इंक्रीज हो गया, तो उसकी वजह से ये यहाँ पर मेडिटेरेनियन रीजन पर बहुत ज्यादा तूफान बनते हुए नजर आ रहे हैं, राइट। अभी रिसेंटली एक तूफान यहाँ पर सितंबर 18 2020 को देखने को मिला था, मेडिकेन देखने को मिला था, जिसका नाम था लानोस। कभी-कभी डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन आता है कि लानोस क्या है, तो लानोस एक तूफान है जो कि मेडिटेरेनियन रीजन पर बना था और इसने हिट किया था ग्रीस को, और बहुत बुरी तरह से ग्रीस को इसने हिट किया था और वहां पर फ्लड वगैरह आ गई थी, हैवी रेनफॉल हुई थी, तबाही मच गई थी एक प्रकार की ग्रीस के अंदर। और आप जानते हैं कि तूफान कितने डेंजरस होते हैं, तो इस प्रकार का चीज हम लोग को ग्रीस में देखने को मिली थी। तो याद रखिएगा ग्रीस में ये लानोस तूफान देखने को मिला था, मेडिटेरेनियन रीजन पर यह तूफान बना था, और जो तूफान मेडिटेरेनियन रीजन पर बनते हैं दैट इज कॉल्ड Medicanes. सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए बस। अब नेक्स्ट टॉपिक में बात हो रही है Leuser Ecosystem के बारे में। डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ल्यूसर अभी रिसेंटली news में था, कहां पर है ये या फिर क्या है ये, तो आपको पता होना चाहिए कि एक फॉरेस्ट एरिया हम लोग को देखने को मिलता है इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में ये सुमात्रा आइलैंड है, यहां पर आपको ये एक फॉरेस्ट एरिया देखने को मिलेगा जिसका नाम है ल्यूसर, और यहां पर एक नेशनल पार्क भी है जिसका नाम है गुनंग ल्यूसर नेशनल पार्क। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है गुनंग ल्यूसर, ल्यूसर नेशनल पार्क कहां पर लोकेटेड है या फिर in general Leuser national park कहां पर है, तो इंडोनेशिया के अंदर ये पार्क है। और पूरा जो साउथ ईस्ट एशिया जो हम लोग को देखने को मिलता है ना, और पूरे साउथ ईस्ट एशिया में सबसे ज्यादा जो बायोडाइवर्सिटी है वो इसी पार्क में हम लोग को देखने को मिलती है, या फिर इस एरिया में, इस फॉरेस्ट एरिया में हम लोग को देखने को मिलती है। और अभी टॉपिक ये news में इसलिए क्योंकि एक इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट की गई थी रेन फॉरेस्ट एक्शन नेटवर्क के द्वारा। इन्वेस्टिगेशन में यह पाया गया कि इस जगह पर जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है Leuser Ecosystem का, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल फूड, कॉस्मेटिक और फाइनेंस कंपनीज है। इनके लिंक्स कुछ ऐसी कंपनीज के साथ है जो कि यहां पर इकोसिस्टम को खराब कर रहे हैं, डैमेज कर रहे हैं। कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स आपको पता होगा, इस कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में भी काफी सारी जो हम लोग को एनिमल के प्रोडक्ट्स वगैरह इंक्लूडेड देखने को मिलते हैं, तो काफी सारे एनिमल्स को मारा जा रहा है, प्लांट्स को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, राइट। क्योंकि इन सब चीजों के लिए, इन सब, ये सब जो सेक्टर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, ये ज्यादातर प्लांट्स और मतलब जो ये एनिमल्स हैं उनके डिस्ट्रक्शन का कारण बनते हैं। तो वही चीज यहाँ पर बताई जा रही है कि यहाँ पर बहुत ज्यादा नुकसान जो है वो पहुंच रहा है इन सेक्टर्स के कारण। बट मेनली जो एग्जामिनेशन में चीज आपसे पूछी जाएगी वो इसकी लोकेशन पूछी जाएगी और इसका ये नाम ल्यूसर, कि ल्यूसर क्या है, तो याद रखना एक फॉरेस्ट एरिया हम लोग को इंडोनेशिया में देखने को मिलता है। कहां पर? आइलैंड ऑफ सुमात्रा इंडोनेशिया में है, यहां पर ये हम लोग को देखने को मिलता है। और काफी पुराना प्राचीन काल का है ये, और काफी लाइफ रिच इकोसिस्टम है, बहुत सारी प्रजातियां आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पर, फ्लोरा और फौना दोनों की, एनिमल और प्लांट स्पीसीज की दोनों की, और वर्ल्ड क्लास हॉटस्पॉट बायोडाइवर्सिटी। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज की ये यूनेस्को की एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट हम लोग को देखने को मिलती है। और जैसा मैंने आपको बताया था, पूरे के पूरे साउथ ईस्ट एशिया में बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया के तौर पर ये जाना जाता है, राइट। रेन फॉरेस्ट की अगर हम लोग बात करें तो उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया के तौर पर जाना जाता है और बहुत रिच बायोडाइवर्सिटी इस एरिया पर नजर आती है, देखने को मिलती है। और ये कहां से कहां तक फैला हुआ है, तो ये हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे कि नॉर्थ सुमित्रा और हम लोग को एक प्रोविंस देखने को मिलती है इंडोनेशिया के अंदर, A C E H, H province. अब क्या बोलेंगे इसको, अब जो भी है प्रोनाउंसिएशन जैसा भी होगा, बट आप थोड़ा सा ये ध्यान में बस रखिएगा, हालांकि ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है इतनी, मेनली बस इसकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, इसका नाम पता होना चाहिए, ठीक है। और पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper two. यहां पर बात हो रही है SPICe+ Portal के बारे में। तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे आप देखिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की एक सर्विस है जिसमें SPICe+ सर्विस आपको नजर आ रही है, देखने को मिल रही है। तो ये SPICe+ सर्विस क्या है, तो एक चीज तो अपन को क्लियर हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स कोई सर्विस ऑफर कर रही है, प्रोवाइड करा रही है, बट फिर भी डिटेल में जान लेते हैं। तो देखो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स इसके पीछे हम लोग को नजर आ रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने नोटिफाई किया है एक वेब फॉर्म, फॉर्म फिलअप करते हैं ना हम लोग, तो वेब फॉर्म है, ये ऑनलाइन फॉर्म है और जिसका नाम है SPICe+, राइट। और फरवरी 2020 से ये इफेक्टिव लागू हो गया है और ये बेसिकली सरकार की ease of doing business initiative है, उसका एक पार्ट हम लोग को देखने को मिलता है। यहां पर इस वेब फॉर्म के अंदर 10 सर्विसेज ऑफर की जाएंगी, 3 सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज की और डिपार्टमेंट्स की। इसमें मौजूद है ministry of corporate affairs, ministry of labour and department of revenue, ministry of labour और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, और जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर हम लोग को देखने को मिलती है, और एक स्टेट गवर्नमेंट जो महाराष्ट्र है उसकी आ, मतलब कुछ सर्विस हम लोग को देखने को मिलेगी, और बहुत सारे बैंक्स इसमें लिंक्ड हम लोग को नजर आ रहे हैं जो वेरियस सर्विस ऑफर करेंगे। और किस तरीके की सर्विस होगी, तो ईपीएफओ रजिस्ट्रेशन से इशू से रिलेटेड सर्विस होगी, और जो पैन, पैन कार्ड जो हमारा होता है उस, उसका जो मैंडेटरी इशू से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिलेगा, यानी कि पैन कार्ड इशू करने से रिलेटेड और ईपीएफओ रजिस्ट्रेशन इशू करने से रिलेटेड, इसमें नेम रिजर्वेशन से रिलेटेड, इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड, तो ऐसी कुछ सर्विस होंगी जिससे कि बिजनेस जो है वो जल्दी से जल्दी फटाक से एस्टेब्लिश हो जाए, और इसके लिए ये सर्विस जो है वो यहाँ पर रखी गई। तो सिंपली बस SPICe+ अगर news में आता है तो आपको पता होना चाहिए कि एक सर्विस जो है जो कि ministry of corporate affairs offer कर रही है, जिससे कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है उसमें मदद मिल सके, यानी कि हम लोग और बेटर कर सकें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, जिसमें कि जल्दी से जल्दी जो कोई भी बिजनेस होता है उसको स्टैब्लिश करने में जितना समय लगता है वो समय को थोड़ा रिड्यूस किया जाएगा, प्रोसीजर्स भी थोड़ी सी रिड्यूस की जाएगी, जिससे कि जल्दी से जल्दी बिजनेस स्टैब्लिश हो सकेगा। तो बस सिंपल बस ये वाला एक कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, इससे रिलेटेड डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। एंड स्पाइस की अगर मैं बात करूं तो स्पाइस बेसिकली एक जो मिसाइल टेक्नोलॉजी जो हम लोग को देखने को मिलती है ना, वो भी कहलाती है कि स्पाइस। हम लोग ने जब अटैक किया था यहाँ पर जैश ए मोहम्मद के कैंप्स पर एयर स्ट्राइक जब कंडक्ट की थी, तो उस समय जो था हम लोगों ने ये स्पाइस बॉम्ब का उपयोग किया था। हालांकि ये स्पाइस बॉम्ब नहीं है, ये मिसाइल के सामने लगने वाला एक कैमरा है, एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू जो मिसाइल है वो पूरी तरह से कंट्रोल रहती है, और उस टेक्नोलॉजी के थ्रू हमें पता लगता है कि मिसाइल किस एरिया पर हिट कर रही है। और ये टेक्नोलॉजी हमने ली थी इसराइल से, तो ये वाली चीज भी आप याद रखना है, स्पाइस जो है वो एक टेक्नोलॉजी भी हम लोग को देखने को मिलती है जो हमने इसराइल से ली थी। तो ऐसी स्पाइस आया तो मेरे दिमाग में वाली चीज भी क्लिक कर गई, तो मैंने सोचा आपको शेयर कर दूं, क्योंकि ये इस प्रकार के जो टॉपिक्स हो ना, टर्म्स वगैरह, तो ये थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, कभी कभी प्रीलिम्स में डायरेक्टली आ जाते हैं। ये देख लीजिए, फोटो भी निकाल ली मैंने, ये देखिए आप, ये स्पाइस 2000 बॉम्ब ये हम लोग को देखने को मिलता है। ये बेसिकली किट है, एग्जैक्टली मिसाइल पे लगती है ये पूरी किट, ये सामने से हम लोग को देखने को मिलता है, इसमें एक कैमरा भी होता है। तो ये मिसाइल की किट हम लोग को बेसिकली नजर आती है, देखने को मिलती है, और काफी एडवांस है ये, इसराइल से हम लोग ने ली थी, इसका उपयोग किया था हमने जैश ए मोहम्मद कैंप्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए, ठीक है। अब देखो यहां पर बात हो रही है संवेदना के बारे में, तो संवेदना का जो फुल फॉर्म है पहले तो ये जान लो, sensitising action on mental health vulnerability through emotional development and necessary acceptance, ये इसका फुल फॉर्म संवेदना का हम लोग को देखने को मिल रहा है। यहां पर क्या किया है, ये जो नंबर आपको टोल फ्री नंबर यहां पर नजर आ रहा है, ये जो टोल फ्री नंबर देखने को मिल रहा है, जूम कर देता हूं, ये जो टोल फ्री नंबर है, तो यहां पर ये देखो आप छोटा बच्चा बना हुआ है, तो छोटे बच्चे की यहां पर काउंसलिंग की जाएगी। जो छोटे बच्चे होते हैं ना, स्कूल गोइंग किड्स जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उनकी काउंसलिंग की जाएगी। एक्चुअली इस कोरोना वायरस के समय में बहुत जो मेंटली जो नुकसान हुआ है वो स्कूल के बच्चों को, छोटे बच्चों को बेसिकली हुआ है। द रीजन बीइंग इज काफी सारे बच्चों ने अपने पेरेंट्स को, अपने परिवार के लोगों को खो दिया कोरोना वायरस के समय पर, राइट। कोरोना वायरस यानी कि जो इन्फेक्ट हो गए थे काफी सारे जो बच्चे हैं उनके पेरेंट्स वगैरह, और वो अब इस दुनिया में नहीं है, तो ऐसे बच्चों की मेंटल स्टेटस जो है वो काफी ज्यादा खराब हुई है। तो उन बच्चों को काउंसलिंग ऑफर करने को लेकर ये संवेदना इनिशिएटिव हम लोग को देखने को मिल रहा है, right. Toll free tele counselling service है, ये बच्चों के लिए लॉन्च की गई है। इसको लॉन्च किया गया है national commission for protection of child rights के द्वारा, एनसीपीसीआर के द्वारा। साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड प्रोवाइड किया जाएगा, इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा बच्चों को, जो बच्चे क्वारंटीन में हैं या फिर कोविड केयर सेंटर्स में हैं, जिन बच्चों ने अपने फैमिली मेंबर्स को खो दिया या जिन बच्चों के जो मम्मी पापा हैं या उनकी फैमिली में कोई सदस्य हैं जो अभी क्वारंटीन है, जिनको कोरोना वायरस हो गया है, क्योंकि होता है ना, जैसे छोटे बच्चे हैं वो अपने माँ बाप से मिल नहीं पा रहे हैं, right. The reason being is कि उनको क्वारंटीन रहना, अगर वो मिलेंगे तो उनके बच्चों को भी ये डिजीज हो जाएगी, ये वायरस जो है वो स्प्रेड हो जाएगा, तो इससे बच्चे थोड़े से डरे हुए हैं। तो उन बच्चों को मेंटल सपोर्ट ऑफर करना और इस प्रकार की काउंसलिंग करना, उसको लेकर ये संवेदना हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। और पूरे इंडिया में जितने भी बच्चे हैं उनके लिए है ये। और बच्चों की जो रीजनल लैंग्वेज होती है, जो मदर टंग लैंग्वेज होती है, तो उन लैंग्वेज में भी कोशिश की जा रही है कि बच्चों को काउंसलिंग दी जाए, तो इस पर भी फोकस किया गया है, राइट। अब देखिए फार्मर्स के लिए कुछ इनिशिएटिव्स लॉन्च हुए हैं। POS 3.1 software, SMS gateway और होम डिलीवरी फैसिलिटीज आंध्र प्रदेश के अंदर जो आरबीके हम लोग को देखने को मिलता है, रायथू ये भरोसा केंद्रालु आरबीके, इसके थ्रू होम डिलीवरी सर्विस भी ऑफर की जाएगी किसानों को, स्पेशली फर्टिलाइजर्स के लिए, कि फर्टिलाइजर्स उनके घर तक जो है वो उनको मिलेंगे। तो union minister for chemicals and fertilizers के द्वारा ये तीन सर्विस जो है वो लॉन्च की गई है फार्मर्स के लिए। POS 3.1 वर्जन की अगर हम लोग बात करें तो contactless OTP based authentication option farmers के लिए अवेलेबल किया जा रहा है। फार्मर्स को अब फर्टिलाइजर्स परचेज करते समय उनको अपना फिंगरप्रिंट टच करने की आवश्यकता नहीं होगी, यानी कि वो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन की उनको अब आवश्यकता नहीं होने वाली। तो इस प्रकार का एक वर्जन जो है वो लाया गया है। एसएमएस गेटवे की अगर हम लोग बात करें तो जिस भी शॉप से, जिस भी रिटेल शॉप से किसान जो है वो अपना फर्टिलाइजर्स परचेज करते हैं, तो जैसे ही उस शॉप में फर्टिलाइजर्स का स्टॉक आ जाएगा तो वैसे ही किसानों के पास समय समय पर एसएमएस आता रहेगा। यानी कि जिस भी दुकान से वो फर्टिलाइजर परचेज करेंगे सिर्फ उसी दुकान से एसएमएस जो है वो जाएगा किसान के पास, जैसे कि किसान को इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि फर्टिलाइजर का स्टॉक आ चुका है, जैसे कि किसान जाकर फर्टिलाइजर जो है वो ला सके या फिर मंगवा भी सकें, क्योंकि एक हम लोग को होम डिलीवरी सर्विस भी फर्टिलाइजर्स की आंध्र प्रदेश के अंदर देखने को मिल रही है किसानों के लिए, और ये रायथू भरोसा केंद्रालु के थ्रू हो रही है। यहां पर 10,641 रायथू भरोसा केंद्रालु सभी ग्राम पंचायत में लॉन्च किया गया है और यहां पर फार्मर्स अपना बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करने के बाद फर्टिलाइजर्स को ऑर्डर कर सकते हैं और ऑर्डर करने के बाद उनके घर बैठे बैठे उनको ये फर्टिलाइजर मिल जाएंगे। अभी मैंने आपको क्या बोला था, फर्टिलाइजर्स लेने के लिए फार्मर्स को जो है वो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करने की आवश्यकता नहीं होगी। वो इसीलिए किया गया क्योंकि होम डिलीवरी सर्विस उनको देनी थी। अब होम डिलीवरी में बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन तो करना मतलब पॉसिबल नहीं है, हालांकि घर आके डिलीवरी बॉय करवा सकता है, बट फिर प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है ना, हम लोग को देखने को पता लगा किसान ने मंगा लिया, अब आ गए और उनका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ, राइट, तो फिर दिक्कत वाला काम है ना। तो इसीलिए यहां पर ओटीपी बेस्ड जो है वो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन यहां पर देखने को मिलेगा। तो ओटीपी आएगा और उसके थ्रू ये पूरी चीजें होंगी, राइट। तो ये है जिसके बारे में एक जनरल आपको आइडिया होना चाहिए फार्मर्स के लिए जो ये तीन इनिशिएटिव्स लाए गए थे। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है, ये दो टॉपिक्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जिसकी यहां पर बात हुई है। एक टॉपिक तो अपन ऑलरेडी 15 सितंबर को कवर कर चुके हैं, Jammu and Kashmir integrated grievance redress and monitoring system. तो मैं चाहूंगा ये रिपीटेड टॉपिक है, इसको आप एक बार जाकर देख लीजिए। 15 सितंबर के पार्ट वन में मैंने आपको ये टॉपिक पढ़ाया। एक्चुअली 15 सितंबर में दिक्कत ये हो गई थी कि पूरा वीडियो अपलोड नहीं हो पा रहा था, तो उसको मैंने दो पार्ट्स में अपलोड किया था, कुछ पता नहीं क्या टेक्निकल एरर आ गया था। तो 15 सितंबर पार्ट वन आप लिखिएगा यूट्यूब के सर्च कॉलम पे, उसके आगे मेरा नाम लिख देना, जो भी पहला वीडियो आएगा वो यही वाला आएगा लिस्ट में। और इस वीडियो के 30 मिनट 56 सेकंड पे आप जाएंगे तो ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। तो ये एक बार अच्छे से देख लीजिए, रिपीटेड टॉपिक, और जब भी रिपीटेड टॉपिक्स आते हैं तो उनकी संभावना एग्जामिनेशन में आने की बढ़ जाती है। तो एक बार जाकर इस टॉपिक को देख लीजिए, 15 सितंबर को डिस्कस किया हुआ है। और जिनके पास ये पीडीएफ आती है उनको कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है, उनके लिए टॉपिक ओपन हो जाएगा, राइट। और ये है Jammu and Kashmir lieutenant governor जो है उन्होंने लॉन्च किया है ये JK-IGRAMS, जिसमें, जिसके बारे में आप पढ़ लेंगे 15 सितंबर के वीडियो में। और दूसरा जो है जिसके बारे में अभी हम लोग बात करते हैं वो है national generic document registration system. तो ये क्या है इसको हम लोग समझते हैं। तो Jammu and Kashmir union territory जो है वो 10वें नंबर पर आ गई है जिसने इस national generic document registration system को अडॉप्ट किया है या उसका पार्ट बन गई है ये, राइट। और यहां पर अब मैनुअली जो रजिस्ट्रेशन होता है ना जमीन का, कि जितनी भी जमीन खरीदी जाती है, बेची जाती है या ट्रांसफर की जाती है, तो उसका जो रिकॉर्ड तैयार होता है तो वो मैनुअल होता है, रजिस्टर पे होता है रजिस्ट्रार ऑफिस में। बट अब यहां पर बताया जा रहा है कि वो मैनुअल नहीं होगा, वो अब ऑनलाइन होगा और ऑनलाइन इस सिस्टम पर होगा, right, national generic document registration system पर। तो ये चीज याद रखना, ये जमीन के जो रिकॉर्ड्स होते हैं उनको ऑनलाइन फीड करने को लेकर ये सिस्टम हम लोग को देखने को मिलता है। इसमें स्टैम्प पेपर भी जो होंगे वो ई स्टैम्प से रिप्लेस कर दिए जाएंगे, पूरी चीज ऑनलाइन होगी, स्टैम्प पेपर भी हम लोग को ऑनलाइन देखने को मिलेगा।
और ये बेसिकली किया जा रहा है stock holding corporation of India के कोऑर्डिनेशन के साथ। ये जो stock holding corporation of India है, इसकी ये वेबसाइट है, आप चाहें तो इसकी वेबसाइट पर जाकर एक देख सकते हैं कि क्या मतलब इसमें क्या क्या सर्विसेज मिलती है, जैसे कि बॉन्ड्स वगैरह आप इसमें परचेस कर सकते हैं और इसमें वेरियस चीज आप परचेस कर सकते हैं, इक्विटी वगैरह परचेस कर सकते हैं, तो बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगी इसके अंदर, राइट। वैसे ही जमीन के रिकॉर्ड्स वगैरह भी इसमें मिल जाते हैं, यानी कि जिस जो भी ये सिस्टम हम लोग को देखने को मिलता है और जिसको भी मतलब ये ई स्टाम्प वगैरह परचेस करना होता है तो वो पूरी चीज यहाँ पर stock holding corporation of India में मिल जाएगी। तो ये इसकी वेबसाइट है, अब कभी फ्री रहो तो एक बार जाकर बस देख लेना, नजर मार लेना, जैसे कि आपको पता लगे कि हाँ ये वेबसाइट इस प्रकार की है। क्योंकि देखो अल्टीमेटली मैं इसलिए बोलता हूँ आपको प्रैक्टिकल पूरी चीज करने के लिए कि आप जाकर ये वेबसाइट देख लो, ये इस ऑफिशियल मिनिस्ट्री की वेबसाइट में जाकर देख लो, वो इसलिए कहता हूं क्योंकि आपकी नजर ऑफिशियल चीजों पर ज्यादा होनी चाहिए और आपको नजर रखनी भी है, क्योंकि कल को जब आईएएस आईपीएस आप बनोगे तो आप थोड़ी ना किसी न्यूज़पेपर की क्लिपिंग्स देखोगे, आप तो डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चीजों को देखोगे, आपका कंट्रोल जो होगा वो डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू होगा ना। तो इसीलिए अभी से जो है वो नजर मारना शुरू करो, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट जितनी आप ज्यादा देखोगे उतना आपको पता लगेगा कि कौन सी कौन सी सर्विस किस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री के अंडर हम लोग को देखने को मिलती है, या फिर ये फलाना ऑर्गेनाइजेशन किससे रिलेटेड है, राइट। तो उससे क्या रहता है, दिमाग में भी चीजें फीड होती रहती है अच्छे से। जैसे कि कभी कभी जाके नासा की वेबसाइट देख लिया करो कि क्या चल रहा है आज की रेट में नासा के अंदर, राइट, नीति आयोग पे चले गए, तो इस प्रकार से कभी कभी फ्री टाइम में ये सब चीजें भी करते करते रहना चाहिए। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है, ये देखो आप लोगो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, हर घर हर घर जल, जल जीवन मिशन का ये लोगो तैयार हुआ है, अभी लॉन्च हुआ है। और इसमें हम लोग बात करेंगे दो चीजों के बारे में, Margadarshika ये ग्राम पंचायत के लिए है और पानी समिति जो कि जल जीवन मिशन के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है। और हमारे जो ऑनरेबल इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्होंने रिलीज किया है नया लोगो जल जीवन मिशन का, जो लोगो मैंने भी आपको दिखाया। और Margadarshika, Margadarshika से नाम से ही हम लोग को समझ में आ रहा है कि मार्गदर्शन की बात हो रही है, कोई गाइडलाइंस की बात हो रही है। तो Margadarshika ग्राम पंचायत के लिए और पानी समिति यानी कि कमेटी हम लोग को वाटर की देखने को मिल रही है, पानी समिति ये ये जो है वो स्टैब्लिश हुई है जल जीवन मिशन के अंडर। तो गाइडलाइंस विलेज पंचायत के लिए और वाटर कमेटी, ये दो चीज जो है वो अभी स्टैब्लिश हुई है। और यहां पर Margadarshika को रेफर जो किया जा रहा है, इसमें जो ये गाइडलाइंस जो तैयार की जा रही है, इसमें जो इंपॉर्टेंट इश्यूज हम लोग को देखने को मिलते हैं ग्राम पंचायत के अंदर और जो लोग हम लोग देखने को मिलते हैं गांव क्षेत्र में, तो उनके जो इश्यूज हैं, राइट। इसके अलावा जो गवर्नमेंट मशीनरीज हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि सरकारी अथॉरिटीज वगैरह जो ऑफिशियल्स होते हैं सरकारी, तो उनके लिए ये पूरी गाइडलाइंस है कि उनके इश्यूज, पहले तो लोग के इश्यूज, जितने भी लोगों के रूरल एरियाज के लोग हैं उनको पानी की क्या समस्या आ रही है, तो उनके जो इश्यूज हैं, राइट। इसके अलावा जो ग्राम पंचायत जो है, विलेज पंचायत जो है, उसके क्या इश्यूज हैं, तो वो सब देखा जाएगा। और जो सरकारी ऑफिशियल्स वगैरह जो होते हैं उनको ये गाइडलाइंस प्रोवाइड की जा रही है। तो अल्टीमेटली ये गाइडलाइन जो है ये मदद करेगी ग्राम पंचायत को, सरकारी ऑफिशियल्स को और गांव में रहने वाले लोगों को, राइट, जिससे कि जल्दी से जल्दी उनके गांव तक जो है वो पानी की फैसिलिटी जो है वो मिल सके। और Margadarshika गाइडलाइन जो है ये गाइड करेगी मेंबर्स को वाटर कमेटी के और ग्राम पंचायत को गाइड करेगी कि, कि वो जल्दी से जल्दी करेक्ट डिसीजन लें, जिससे कि लोगों के घर में जो है वो पानी मिल सके लोगों को। और एक स्पेशल हंड्रेड डे कैंपेन जो है वो लॉन्च किया गया है दो October को, कल ही के दिन हम लोगों ने डिस्कस किया था, आपको याद आ रहा होगा।
हमने बात करी थी कि ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने छह प्रोजेक्ट, छह मेगा प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया था, इनॉग्रेशन किया था, हम लोग को देखने को मिला था, याद आ रहा है? नमामि गंगे मिशन के बारे में हमने बात करी थी, याद करो। तो उसमें हमने ये भी डिस्कस किया था कि 2 October से 100 दिन का एक कैंपेन शुरू होगा, जिसके तहत हर एक स्कूल और हर एक आंगनबाड़ी, आंगनबाड़ी हमारी कंट्री के अंदर जो है वहां पर पीने का पानी का कनेक्शन जो है वो अवेलेबल कराया जाएगा। तो ये 100 दिन के अंदर ये अप्रोच जो है वो हम लोग को देखने को मिल रही है। जल जीवन मिशन का एम ये है कि हर एक रूरल हाउस होल्ड, याद रखना रूरल हाउस होल्ड, ग्रामीण घरों की बात हो रही है ना कि अर्बन की। प्रीलिम्स में यही चीज जो है वो थोड़ी सी चेंज कर दी जाती है, फ्लिप कर दी जाती है, तो रूरल याद रखना, हर एक रूरल हाउस होल्ड को पाइप वाटर कनेक्शन, जो हमारे घर में जो पाइपलाइन आती है ना पानी की, तो वो पाइपलाइन जो है वो कनेक्ट करवाना है। और कब तक कनेक्ट कराना है तो इसका टारगेट आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएंगे। कई बार मैं आपको पढ़ा चुका हूं, नीचे कमेंट बॉक्स पर टारगेट लिखकर बताइए कि कब तक लोगों के घर में ये पाइपलाइन जो है वो प्रोवाइड की जाएगी पानी की, पीने के पानी की। और नया लोगो जो मिशन का है ये इंस्पायर कर रहा है कि हर एक बूंद पानी की बचाना। देखो बूंद हम लोग को देखने को मिल रही है ना, तो हर एक बूंद बचानी है पानी की, तो ये नया लोगो ये चीज इंस्पायर कर रहा है। Jal Jeevan mission bottom to top approach की हम लोग को देखने को मिल रही है। बॉटम टू टॉप अप्रोच कैसे हमने देखा, ये देखो Margadarshika के अंदर लोगों को भी इन्वॉल्व किया गया है, तो ये बॉटम टू टॉप अप्रोच हम लोग को देखने को मिल रही है। जैसे कि लोगों की जो समस्या है वहां पे, जो गांव की जो समस्या है, तो उसको देखते हुए अथॉरिटी जो है वो एक्शंस लेंगी, राइट। और इसके अलावा पानी समिति जो विलेजेस के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, तो वो पूरा प्रोजेक्ट किस प्रकार से उनको इंप्लीमेंट करना है, मेंटेन करना है, ऑपरेट करना है, तो ये पूरी चीज जो है वो बॉटम टू टॉप अप्रोच के थ्रू हम लोग को देखने को मिल रही है। और मिशन ये इंश्योर कर रहा है कि एटलीस्ट 50% मेंबर्स इस कमेटी के अंदर, वाटर कमेटी के अंदर, पानी समिति के अंदर ये महिला हो, फिफ्टी, एटलीस्ट 50% मेंबर्स, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसके बारे में एक अच्छा आइडिया होना चाहिए आप लोगों को। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है इसमें बात हो रही है इंडिया श्रीलंका की वर्चुअल बायलैटरल समिट के बारे में। पहली बार इस प्रकार की वर्चुअल बायलैटरल समिट इंडिया और श्रीलंका के बीच में देखने को मिली है। दोनों कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने ये समिट में पार्टिसिपेट किया, आप देख सकते हैं इस फोटो में भी आप देख सकते हैं बाकायदा, राइट। और यहां पर बताया गया कि इंडिया श्रीलंका को 15 मिलियन यूएस डॉलर का ग्रांट असिस्टेंस ऑफर कर रही है और ये ग्रांट असिस्टेंस मदद करेगा बुद्धिज्म की फील्ड में लोगों के बीच में कांटेक्ट को डीप करने में, पीपल टू पीपल लिंकेजेस को और डीप करने में जो है ये मदद करेगा। दोनों कंट्रीज के अंदर बुद्धिज्म की फील्ड में जो लोग हैं उनका जो कांटेक्ट है वो और भी डीप होगा, बनेगा। और यहां पर इंडिया ने एग्री किया है जो पहली फ्लाइट कुशीनगर पे आएगी, इंटरनेशनल फ्लाइट, क्योंकि अभी रिसेंट पास्ट में ही कुशीनगर की अगर हम लोग बात करें तो कुशीनगर जो एयरपोर्ट है उसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो घोषित किया है अभी रिसेंट पास्ट में ही, क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट साइट हम लोग को देखने को मिलती है। दुनिया भर से लोग यहाँ पर आते हैं, फॉरेन टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं विजिट करने, राइट। तो वैसे ही श्रीलंका से भी काफी सारे लोग यहाँ पर आते हैं। तो कुशीनगर में जो पहली फ्लाइट आएगी तो उसमें ये बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स हम लोग को देखने को मिलेंगे, यानी कि जो बुद्धिस्ट श्रद्धालु जो हैं वो यहाँ पर आएंगे।
आ, इंडिया के अंदर। क्योंकि आप जानते हैं कल ही हम लोगों ने डिस्कस किया था, आपको याद आ रहा होगा कि श्रीलंका के अंदर 70% बुद्धिस्ट आबादी हम लोग को देखने को मिलती है। बुद्धिस्ट पॉपुलेशन जो है वो 70% श्रीलंका के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो इसके बारे में यहां पर बात हुई कि एग्री हुआ कि पहला जो, पहली जो फ्लाइट आएगी वो कुशीनगर के अंदर इंटरनेशनल फ्लाइट वो श्रीलंका से आएगी और वहां पर श्रीलंकन, अ, बुद्धिस्ट जो है वो हम लोग को देखने को मिलेंगे, राइट। तो ये चीज यहां पर हुई और दोनों कंट्री ने एग्री किया कि ये आयुर्वेद और योग की फील्ड में जो है वो काम करेंगे मिलकर और भी नई नई अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर करेंगे। तो इस पर चर्चा हुई इस समिट के दौरान। इसके अलावा और क्या बात हुई तो इसको हम लोग देख लेते हैं एक बार। ये एक मिनट रुको, इसको रिसाइज कर दें। हाँ, तो इंडिया और श्रीलंका ने मेमोरेंडम, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, एक समझौता ज्ञापन जो है उसको साइन किया high impact community development projects के लिए, जो 5 सालों का हम लोग को देखने को मिलेगा, 2020 से इसकी शुरुआत होगी। इसके अलावा इंडियन हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है, हम, हम लोग जो है वो श्रीलंका के अंदर घर वगैरह बना रहे हैं। तो इसमें कहा गया कि 10,000 घर जो तैयार किए जा रहे हैं तो उसका कंस्ट्रक्शन जल्दी से जल्दी हो और, और तेजी से जो है उसका कंस्ट्रक्शन किया जाए। तो ये चीज यहां पर बताई गई। इसके अलावा कहा गया कि जल्द से जल्द 13वें अमेंडमेंट को इंप्लीमेंट कर दिया जाए श्रीलंकन कॉन्स्टिट्यूशन के। और ये 13वां अमेंडमेंट क्या है, तो देखो श्रीलंका के अंदर बहुत समय से तमिल्स और बुद्धिस्ट के बीच में बहुत इश्यूज चल रहा है। और जो तमिल्स जो हम लोग को देखने को मिलते हैं श्रीलंका के अंदर, वो नदर्न रीजन पे रहते हैं। श्रीलंका का जो नॉ-, नॉर्थ एरिया है ना, वहां पर तमिल्स, अ, पॉपुलेशन हम लोग को देखने को मिलती है और सदर्न एरिया पर बुद्धिस्ट पॉपुलेशन हम लोग को देखने को मिलती है। तो इन दोनों के बीच में बहुत इश्यूज चल रहे हैं काफी सालों से। और तमिल्स की डिमांड ये थी कि इनको एक सेपरेट प्रोविंस मिल जाए जिससे कि वो अपने, अपनी जो डिमांड्स है, अपने जो हित है उसको फुलफिल कर पाए, राइट। तो उनका जो लीडर होगा वो उनके हित को फुलफिल कर सकेगा। तो वो एक सेपरेट पावर जो है वो चाह रहे थे, जैसे कि हमारी कंट्री के अंदर अलग-अलग स्टेट्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, राइट। और स्टेट्स का फॉर्मेशन किस बेसिस पर हुआ था आपको याद आ रहा होगा, लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर हम लोग को देखने को मिला था। इंडिया के अंदर स्टेट्स का फॉर्मेशन जब हुआ था, जब हमारे यहाँ पे जो काफी सारी जो राज्य है वो डिमांड कर रहे थे कि उनको एक सेपरेट स्टेट जो है या फिर जो टेरिटरी जो है काफी सारी वो डिमांड कर रही थी कि उनको एक सेपरेट स्टेट घोषित कर दिया जाए। तो फिर लिंग्विस्टिक अप्रोच के ऊपर यानी कि लैंग्वेज के ऊपर बेस्ड स्टेट्स जो है वो उसका डिमार्केशन हुआ था। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये 1956 का पीरियड जो हम लोग को देखने को मिला था इंडिया के अंदर, याद करो, पढ़ा होगा आपने। तो उस समय जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था, तो स्टेट का जो यानी कि एक स्टेट में से जो टेरिटरी डिमार्केट हुई यानी कि अलग हुई, तो वो किसके आधार पर हुई? वो लिंग्विस्टिक बेसिस पर हुई। तो वैसे ये लोग चाह रहे थे कि तमिल्स को जो है एक अलग प्रोविंस मिल जाए, एक अलग स्टेट मिल जाए, जिससे कि तमिल्स की जो डिमांड्स है, जैसा हमारी कंट्री के अंदर होता है ना, स्टेट्स जो होती है, स्टेट्स अलग-अलग जो राज्य हैं वो उस राज्य में रहने वाले लोग जो हैं उनको बेनिफिट देने के लिए वेरियस स्कीम्स लेकर आते हैं, वेरियस पॉलिसीज लेकर आते हैं। वैसे ही इनकी डिमांड है कि एक अलग से प्रोविंस हो जाए जिसमें कि तमिल जो है उनकी डिमांड्स फुलफिल की जा सके और शांतिपूर्वक जो है वो तमिल रह सके अपने। तो वो 13वें अमेंडमेंट की चीज देखने को मिली थी, बट ये 1987 से अटका हुआ ये वाला 13वां अमेंडमेंट। तो यही कहा जा रहा है, इंडिया की यही डिमांड है कि जल्दी जल्दी इसको जो है वो फुलफिल किया जाए, 13वां अमेंडमेंट को इंप्लीमेंट किया जाए, राइट। तो इसके बारे में एक जनरल आपको आइडिया होना चाहिए।
इसके अलावा कुशीनगर एयरपोर्ट के बारे में मैंने आपको बताई दिया, एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट के तौर पर इसको रिसेंटली ही डेजिग्नेट किया है, और क्योंकि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट साइट हम लोग को देखने को मिलती है। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है जिसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए, काफी इजी क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट भी एक्चुअली है। तो भगवान बुद्ध जो है उनसे रिलेटेड कौन सी कौन सी प्लेसेस हैं, और मैं ये नहीं कह रहा कौन सी कौन सी प्लेसेस इंडिया में है, मैंने ये कहा कौन सी कौन सी प्लेसेस भगवान बुद्ध से रिलेटेड है जिनके बारे में आपको पता है। नीचे फटाक से कमेंट बॉक्स में लिख दो लिस्ट, और चाहो तो थोड़ा समय लेकर लिख दो, पूरा लेक्चर देख लो उसके बाद लिख देना, कोई बात नहीं, राइट, बट लिख जरूर देना क्योंकि ये बुद्ध से रिलेटेड, बुद्धिज्म से रिलेटेड, जैनिज्म से रिलेटेड ये जो टॉपिक्स हैं इनसे रिलेटेड डेफिनेटली आपको प्रीलिम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। हर इक्का दुक्का साल में क्वेश्चन आते ही आते हैं, राइट। और कई बार पहले तो बिल्कुल लगातार आते थे, बीच में एक आधी साल नहीं आया तो नहीं आया, बट आपको मेंस में भी दिख जाएगा, प्रीलिम्स में भी दिख जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और पेपर टू से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। नाउ हम लोग पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। इंडिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर दिया है ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का। ये ब्रह्मोस मिसाइल हम लोग को देखने को मिल रही है, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, और इसका सक्सेसफुल टेस्ट फायर किया है। और ये ओडिशा के बालासोर में हुआ है, डीआरडीओ ने ये कंडक्ट किया था, defence research and development organisation ने। और BrahMos surface to surface supersonic cruise missile है, याद रखना सरफेस टू सरफेस है ना सरफेस टू एयर है। कभी कभी ऐसे स्टेटमेंट याद है सरफेस टू एयर ये क्रूज मिसाइल है, नहीं, सरफेस टू सरफेस है, ये चीज या, याद रखने वाली बात है। और यहां पर हम लोगों ने बूस्टर और एयर एयर फ्रेम सेक्शन ये इंडिया में ही बनाया है। इसके अलावा और भी काफी सारे इस ब्रह्मोस मिसाइल में जो सिस्टम्स है वो इंडिया में ही बनाए गए हैं। तो ये बेसिकली एक अच्छी बात है जो हमारा जो मेक इन इंडिया का जो प्रोग्राम है और इंडिजनाइजेशन पर हम लोग जो फोकस कर रहे हैं। इसके अलावा जो आत्मनिर्भर जो पैकेज जो हम लोग ने देखा था जिसमें टारगेट यही किया गया था कि ज्यादा से ज्यादा चीजें जो है वो हम लोग इंडिया में ही डेवलप करें, तो इन सब चीजों को जो है ये बूस्ट कर रहा है और एक बहुत मेजर स्टेप है इस फील्ड में, यानी कि ये मिसाइल वगैरह की अगर हम लोग बात करें तो इसमें एक मेजर स्टेप है कि हम लोग काम कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं, मतलब इंडिया में ही जो सिस्टम्स जो हैं और वेरियस जो पार्ट्स हैं वो डेवलप हो रहे हैं, राइट। तो इस पर फोकस किया गया। और BrahMos land attack cruise missile जो है इसकी टॉप स्पीड मार्च 2.8 की हम लोग को देखने को मिलती है। ये मार्च 2.8 क्या होता है, तो जो भी स्पीड साउंड से ज्यादा तेज होती है ना वो मार्च की स्पीड में आ जाती है, और सुपरसोनिक की कैटेगरी में आने लगती है जब ये चार क्रॉस कर जाए, यानी कि मार्च फोर अगर क्रॉस हो जाए तो वो सुपरसोनिक की कैटेगरी में आ जाती है वैसे, ठीक है। तो इसके बारे में एक आपको जनरल आइडिया होना चाहिए। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है इसमें बात हो रही है वर्जिन हाइपर लूप की। ये टॉपिक ये पहले भी बहुत 2017 या 18 में आया था ये टॉपिक पहले भी, अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद से वर्जिन हाइपर लूप ये मुंबई में इसको लाने की बात की गई थी, मुंबई या फिर गुजरात, ये दोनों में से मैं कंफ्यूज हो रहा हूं, आप एक बार चेक कर लीजिएगा, क्योंकि पहले भी इस पर चर्चा हुई थी कि ये वर्जिन हाइपर लूप जो है वो आएगी इंडिया में और इस पर जो है वो एग्रीमेंट वगैरह भी हुए थे, बट उसके बाद फिर कोई ठिकाना नहीं था, पता नहीं प्रोजेक्ट जो है वो ठपसा पड़ गया। अभी बताया जा रहा है कि बेंगलुरु के अंदर ये आ सकती है। इस पर अभी एक स्टडी कंडक्ट की जा रही है वर्जिन हाइपरलूप के ऊपर। बहुत फास्ट है यार ये। आप देखो, आप गाड़ी में बैठते हो, गाड़ी जब 100 के ऊपर की स्पीड क्रॉस कर जाती है तो कितनी तेज लगती है, राइट। 200 के ऊपर की कर जाएगी कितनी तेज लगेगी, इमेजिन करो। 500 के ऊपर हो जाएगी कितनी तेज लगेगी, ये 1000 से ऊपर की स्पीड में चलेगी वर्जिन हाइपरलूप, इतनी फास्टेस्ट ये चीज है, मान के चलो आप। यानी कि ट्रैवलिंग जो होगी वो बहुत फास्ट होगी, बहुत फास्ट। 1000 किलोमीटर यार, 1000 किलोमीटर प्रति घंटा बहुत होता है, राइट। 1000 की रफ्तार से चलेगी ये। ये देखो आप, 1000 किलोमीटर पर आवर, 1080 बल्कि, तो इतनी स्पीड इसकी हम लोग को देखने को मिलती है। और ये बताया जा रहा है कि बेंगलुरु में लाई जाएगी। बेंगलुरु बेसिकली हम लोग को बहुत ही ट्रैफिक वाला शहर देखने को मिलता है और यहाँ पर आईटी कंपनीज भी हैं, तो काफी सारे जो लोग हैं उनका एयरपोर्ट आना जाना रेगुलरली रहता है। आईटी कंपनीज वाले यूएसए उनकी ट्रैवलिंग रेगुलरली रहती है, यूएसए और दूसरी कंट्रीज वगैरह। तो यहाँ पर यही है, बताया गया कि एयरपोर्ट के साथ मेन सिटी को कनेक्ट किया जाएगा इससे वर्जिन हाइपरलूप से। तो उस पर बेसिकली अभी एक स्टडी चल रही है इस पर कि लोग जो है वो आसानी से बहुत जल्दी जो है वो ट्रैवल कर पाएंगे, इसमें लोगों का टाइम जो है वो बहुत जल्दी बच जाएगा। तो ये एक MOU, memorandum of understanding sign हुई है वर्जिन हाइपरलूप और बैंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के द्वारा। और यहाँ पर ये स्टडी कंडक्ट कर रहे हैं, बताया जा रहा है कि दो फेज में ये स्टडी होगी और अगले छह महीने में ये कंप्लीट हो जाएगी। तो इस प्रकार की चीज बताई जा रही है। फिर छह महीने के बाद देखते हैं कि क्या आउटकम निकल के आएगा। तो ये स्टडी कंडक्ट करेंगे कि टेक्निकली क्या क्या चीजों को देखना है, इकोनॉमिकली क्या क्या चीजों को देखना है, कितना खर्चा बैठेगा, और फिर उसके बाद रूट वगैरह जो है वो सही है कि नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, क्योंकि 1080 किलोमीटर की स्पीड में जो चीज चलने वाली है तो पूरी चीज देखनी पड़ेगी ना, बहुत, नहीं तो लोगों की जान जा सकती है एक भी चूक हो गई तो, राइट। तो ये चीज है, इस पर देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर हजारों पैसेंजर्स को ये एक साथ लेकर जाएगी, बेंगलुरु एयरपोर्ट को कनेक्ट करेगी और मात्र 10 मिनट के अंदर बेंगलुरु एयरपोर्ट को मेन सिटी के साथ जो है वो कनेक्ट कर देगी ये। और ये हेल्प मिलेगी बेंगलुरु के लोगों को, बहुत टाइम बचा, बचाएगी बेंगलुरु के लोगों का, राइट। इसके अलावा यहाँ पर एयरपोर्ट के अलावा सब अर्बन रेलवेज पर भी विचार चल रहा है, मेट्रोस पर भी विचार चल रहा है कि अगले 4 सालों में मेट्रो भी आ जाएगी यहाँ पर इस क्षेत्र पर, राइट, क्योंकि बहुत ट्रैफिक वगैरह रहता है और लोगों को जल्दी पहुंचना रहता है, तो लोगों का समय जो है वो यहाँ पर बचेगा। इसकी प्राइस भी बहुत होंगे, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल मेट्रो जितनी टिकट होगी, बिल्कुल नहीं, इसकी टिकट भी बहुत महंगी होगी डेफिनेटली। ऑब्वियसली बात है कि अगर टाइम इज मनी जो हम लोग बोलते हैं ना, तो वो यही है कि पैसे दो टाइम बचाओ, तो ये वाली चीज है। अब ये चीज हमने देखी। इसके अलावा जो नेक्स्ट टॉपिक है इसमें बात हो रही है Indian National Space Promotion and Authorisation Centre के बारे में, I N S P A के बारे में। तो ये क्या है, इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्रिएट किया है ये Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. तो देखो स्पेस प्रमोशन, इसके नाम से क्या समझ में आ रहा है कि यहां पर प्रमोट किया जाएगा, किसको प्रमोट किया जाएगा, स्पेस को नहीं, स्पेस सेक्टर में जो कंपनीज अब काम करेंगी तो उनको प्रमोट करने के लिए, अभी आपको याद होगा Atmanirbhar Bharat package, economic stimulus package में हमने बात करी थी कि इंडिया अब टारगेट कर रही है कि ज्यादा, इवन बजट में भी हमने बात करी थी कि इंडिया का टारगेट यही है कि ज्यादा से ज्यादा प्राइवेट कंपनीज जो है वो इन्वॉल्व हो किसमें, स्पेस सेक्टर में। तो जो प्राइवेट कंपनीज आएंगी स्पेस सेक्टर के अंदर तो उनको डायरेक्शंस देने का काम जो होगा वो इस बॉडी का होगा। एक तो प्रमोट किया जाएगा कि ज्यादा से ज्यादा कंपनी जो है वो स्पेस सेक्टर की फील्ड में आए, दूसरी बात उनको ऑथराइज करने का भी काम इसका होगा। ऑथराइजेशन सेंटर यहाँ पे लिखा है ना, ऑथराइज करने का भी काम होगा कि वेरियस उनके जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको ऑथराइज किया जाएगा, राइट। उनको बताया जाएगा कि उनको जो इसरो की क्या क्या चीजें वो उपयोग कर सकते हैं, राइट। क्योंकि हमने बात ये भी करी थी कि इसरो के वेरियस इक्विपमेंट्स वगैरह जो है उसकी जो स्पेस है इसरो की वो यूज की जाएगी प्राइवेट कंपनीज के द्वारा, बट वो डिफाइन करेगा, यानी कि एक अथॉरिटी डिफाइन करेगी कि कौन सी कौन सी स्पेस को यूज करना है, किस किस चीजों को यूज करना है, क्योंकि हर चीज तो हम लोग प्राइवेट सेक्टर को दे नहीं सकते, तो एक लिमिटेड चीज जो हम लोग देंगे तो वो क्या लिमिटेड होगी जिससे कि इंडिया की सिक्योरिटी पर खतरा नहीं बनेगा, यानी कि इंडिया पर किसी भी तरीके से नुकसान नहीं होगा। तो वो जो क्षेत्र जो होगा वो डिसाइड करने वाली अथॉरिटी ये है, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. तो ये चीज आपको थोड़ा सा याद रखना है। ये एक इंडिपेंडेंट नोडल एजेंसी है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंडर हम लोग को देखने को मिलेगी। ये एक सिंगल विंडो नोडल एजेंसी के तौर पर स्टैब्लिश की गई है, इन स्पेस के नाम से इसको जाना जा रहा है। इसका खुद का कार्डर होगा। ये जितनी भी प्राइवेट कंपनीज की एक्टिविटीज होंगी उनको मॉनिटर करेगी, देखेगी और उनको अलाउ करेगी, परमिट करेगी कि क्या क्या ये कर सकते हैं, राइट, जिसके बारे में मैंने भी आपको समझाया था स्टार्टिंग में। इसके अलावा इसका जो डिसीजन होगा वो फाइनल होगा, यानी कि इसने एक प्राइवेट कंपनी को बोल दिया कि आप जो है ये एक्टिविटी कर सकते हो, that is final and binding. ISRO भी उस पर हस्तक्षेप नहीं कर सकती है और प्राइवेट कंपनी को इस कंपनी के अप्रूवल के मिलने के बाद इसरो से दोबारा से अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं, परमिशन लेने की जरूरत नहीं। एक बार इस पर्टिकुलर एजेंसी ने अप्रूवल दे दिया तो वो फाइनल हो गया, ठीक है। तो ये चीज समझ, समझ, समझना थोड़ा सा, ये समझने वाली बात है, कंसेप्ट क्लियर करने वाली बात है। इसके फंक्शंस की बात करें तो इंकरेज करेगी, प्रमोट करेगी, लैंड हैंड होल्ड यानी कि उनको उनका सपोर्ट भी करेगी प्राइवेट सेक्टर का कि वो ज्यादा से ज्यादा स्पेस सेक्टर में पार्टिसिपेट करें, जो मैंने अभी आपको समझाया। इसके अलावा ये बताएगी कि कौन सी कौन सी चीज इसरो की यूज की जा सकती है प्राइवेट कंपनीज के द्वारा और कौन सी कौन सी जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के जो रिक्वायरमेंट्स जो है, जो चीजें हैं, तो वो क्या क्या वो यूज कर सकते हैं प्राइवेट कंपनीज और क्या क्या चीजें उनको अलाउ किया जाएगा। तो वो पूरी चीज जो है वो डिजाइन करने का काम जो होगा वो इसका हम लोग को देखने को मिलेगा इन स्पेस का, राइट। इसके अलावा ये ऑफर करेगी शेयरिंग टेक्नोलॉजी, एक्सपर्टीज, फैसिलिटीज वगैरह भी प्राइवेट कंपनीज को परमिशन देगी कि मतलब कि इसरो के प्रेमाइसेस के अंदर क्या क्या चीजें जो है वो क्या क्या फैसिलिटीज इनको मिल सकती है। तो वही चीज जो मैंने भी आपको समझाई थी, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में एक अच्छा आपको आइडिया होना चाहिए। और आ, आज अपना ये लास्ट टॉपिक था और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर अच्छे से क्लियर हो गए हैं तो लाइक का बटन हिट कर दीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा लेक्चर को, और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड होमवर्क है जो आज का वो है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, इसके बारे में आपको पढ़ना है, इससे रिलेटेड हैंड रिटन नोट्स बनाना है। और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है।
एंड गाइज अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो इसकी पीडीएफ के लिए आप मंथली पैकेज को ज्वाइन कर सकते हैं। मंथली पैकेज की fees minimum hundred rupees per month है। मंथली पैकेज से रिलेटेड पूरी इंफॉर्मेशन नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखी हुई है कि कैसे आपको उसको ज्वाइन करना है। आप देख सकते हैं कि कमेंट बॉक्स पर भी पिन मैसेज पे आपको मिल जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन पर आप देखेंगे तो पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ दी जाती है, आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है, आपको मंथली कंपाइलेशन दिया जाता है। ये तीन तरीके से चीजें इसलिए दी जाती है कि आपको मेरी तरफ से एक पुश किया जाता है कि आप पढ़ें, क्योंकि देखो प्रॉब्लम ये होती है स्टूडेंट्स के बीच में कि स्टूडेंट सिर्फ पढ़ते रहते हैं, रिवाइज नहीं करते। यहाँ पर आपको रिवीजन के लिए भी पुशअप दिया जाता है, राइट। आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ दी जाती है जिससे कि आप अपने हैंड रिटन नोट्स ना बनाएं, उस पर आप अपना टाइम बर्बाद ना करें, क्योंकि Current Affairs रेगुलरली आता रहता है। उसमें अगर आप हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे तो आप अपना काफी टाइम बर्बाद करेंगे और उस काफी टाइम को आप यूज कर सकते हैं आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में या फिर जनरल स्टडीज के कोई टॉपिक पढ़ने में। तो स्मार्टली प्रिपेयर करो चीजों को। और इसके अलावा आपको वीकली पूरे हफ्ते की एक सिंगल पीडीएफ मिलती है। ये इसलिए दी जाती है कि आप वीकली रिवाइज करें, और ऐसे ही आपको मंथली दी जाती है कि आप मंथली रिवाइज करें। अब ये तीन बार अगर आपने किसी टॉपिक को पढ़ लिया ना, रिवीजन कर लिया, तो ये मान के चलना आपकी मेंस में सीट जो है वो पक्की है, राइट। तो इस तरीके से मैं स्टूडेंट्स की रिवीजन करवाता हूं, उनको पुशअप देता हूं। और इतना ही नहीं मिलता इस पैकेज के अंदर आपको प्रिंट फ्रेंडली मंथली मैगजीन भी दी जाती है, जो कि मेरे ख्याल से आज शाम तक या कल तक रिलीज हो जाएगी सितंबर मंथ की। उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा मैं, बता दूंगा आपको उस मैगजीन के बारे में भी। तो मैगजीन भी दी जाती है और इंग्लिश हिंदी सेपरेट मैगजीन होती है ये, जिसको आप प्रिंट आउट करा के अपने पास रख सकते हैं। इसके अलावा कॉम्प्लीमेंट्री आप अगर पैकेज ज्वाइन करते हैं तो आपको minimum 150 questions civil services examination के पैटर्न पर दिए जाते हैं। प्रैक्टिस क्वेश्चंस ये Current Affairs के होते हैं, पूरे महीने में आप जो भी पढ़ते हैं तो उसके क्वेश्चंस क्रिएट किए जाते हैं और वैसे ही पैटर्न होता है जैसा civil services एग्जामिनेशन का होता है। तो वो मिनिमम 150 क्वेश्चन जो है वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो इतना सब कुछ मिनिमम हंड्रेड रुपीज पर मंथ में आपको दिया जाता है। पूरी इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन पर है, देख लीजिए कैसे आपको इसको ज्वाइन करना है। और जनवरी 2020 से लेकर जुलाई 2020 तक की अगर आपको मैगजीन चाहिए Current Affairs की, तो उसकी फीस जो है वो मात्र तीन सौ रुपए है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप देख लीजिए, एक वीडियो बना के रखा हुआ है, वीडियो में आपको पता लग जाएगा कि आपको कैसा मटेरियल यहां पर दिया जाएगा जैन से जुलाई वाले मैगजीन का। एंड टेलीग्राम पर भी सेम नाम से चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। फेसबुक पर अगर आप हैं तो मेरे नाम Kamlaksh jha को सर्च करके आप मुझे वहां पर भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great ahead and all the best to everyone जो अभी देने वाले हैं कल के दिन एग्जाम, राइट। अच्छी तैयारी करके जाओ, मस्त रिलैक्स होके तैयारी बैठना एग्जाम देने, क्योंकि रिलैक्स बहुत जरूरी है। और आज के दिन ज्यादा कुछ मत पढ़ो, जितना आपने पढ़ लिया सफिशिएंट है। हल्का फुल्का सी सेट बस करो और थोड़ा सा चिल मारो, टाइम पे सो जाना जरूर, नींद को सेक्रीफाइस मत करना, नहीं तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी कल के दिन, ठीक है। सो जाना आराम से, दस बजे तक बेड में चले जाना और मस्त मस्त रहो, अच्छा जाएगा, ठीक है। चलो विजय बाबा, बाय बाय।